आप लोगों को जान करके आश्चरे होगा और सही मायने में दुख भी होगा कि हिंदुस्तान के अंदर लोकतंत्र पूरी तरीके से खतम हो गई है, ताला बंदी लोकतंत्र की हो गई है हम लोगों को परसों ये जानकारी मिली कि जो चेक हम लोग इशू कर रहे हैं, वो बैंक्स उस चेक को आउनर नहीं कर रहे हैं उसके उपर जब हम लोगों ने आगे च्छानबीन करी, तो हमें पताया गया कि देश की मुख्य उपोजिशन पार्टी के सारे अकाउंट्स फ्रीज कर दिये गए हैं कॉंग्रेस पार्टी के अकाउंट्स पर ताला बंदी हो गई है कॉंग्रेस पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज कर दिये गए हैं हमारे देश में लोगतंतर पर ताला बंदी हो गई है और ये कॉंग्रेस पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज नहीं हुए हैं हमारे देश में डिमोक्रिसी फ्रीज हुई है हैरानी की बात ये है कि जब दो हफ़ते केवल या हफ़ता चुनाव घुशना के लिए रह गए हो ऐसे समय में प्रमुख उपोजिशन पार्टी के अकाउंट फ्रीज करके यह सरकार क्या दिखाना चाहती है और किस आधार पर फ्रीज करेंगे हैं मैं आपको बताना चाहूंगा तो हासे पद है और नाकेवल कॉंग्रिस पार्टी के कल शाम को यूथ कॉंग्रिस के भी अकाउंट्स फ्रीज कर दिये गए और यूथ कॉंग्रिस और कॉंग्रिस दोनों के अकाउंट जो फ्रीज करे गए हैं 210 करोड की रिकवरी इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यूथ कॉंग्रिस और कॉंग्रिस से मागी 210 करोड की कुल रिकवरी